तो स्वागत दोस्तों मेरे चैनल मिस्टर ब्लोगर यूपी में आसा करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे और खुश होंगे तो आए दोस्तों आजम गुरकपुर की उस अस्थान पर ले सकते हैं जैसा कि आप लोग थमनेल में ही देख लिया है कि इतना अच्छा स्थान ह और हम लोग लग गया तो लगा तो समंदर कमा जाने तो हम वहां पहुच चुके जहां आप लोग को बेसफरी से इंतजार था चलो भई देखा प्रिका था वह जगया कौनता है आए देख ते रामगरतार उसका नाम है जो कि आप लोग यहां देख सकते हैं जो प्रीडी ल जा रहा है तो बने रहे मेरे वीडियो के साथ और चलते हैं दिखाते हैं आपको क्या बाइस साथ देखिए हम लोग अंदर आ चुके हैं अब कैसा लग रहा है वीडियो आप लोग कमेंट करके जरूर बताईएगा और देखिए आप लोग एदर समानवान सब भी करा है जो चाहे आप खरीद के खा सकते हैं मिन्नास है यह देखिए वीडियो मनाने वाला है जो कि अभी मेरे यूज का नहीं है तो हम आगे दिखाते हैं आप तो एक तर देखिए पूरा ताल सभी लोग अपने में मस्ता हैं किसी से कोई मतलब नहीं यह तो लेटिस नीज है तो भंते रही है देखिए और अभी हम आपको दिखाते हैं उत्तर पर्देश का सबसे उचा धंडा जान देजेंगे इसके लिए और आप लोग उस पल को मद मिश कीजिएगा तो देखते रही है चलते हैं लेके आप लोग तो भाई इस त्रेंगी की उचाई जो है लगबग 75 मीटर है जो कि उप्तर पर्देश का सबसे उचा जंडा है और हम इस रामगरताल के बारे में आपको और बताते हैं जो रामगरताल अलगबग 77 एकड़ में फैला हुगा है यह पूरा रामगरता अगर आप लोग यहां आएंगे अपने खुद के नजरों से देखेंगे तो कुछ आजीब ही मज़ा मिलेगा और चारों तरफ जल ही जिली मिलेंगे प्राचिनकाल में ताल के अस्थान पर एक पिसान लगड़ था जो के यहां के राजा के हट के नाराज होकर सिद्ध के स्राप्स के वज़ज़ से रामगरताल जमीन में 40 फिट नीचे दस गया और वहां यह ताल बन गया और हम वो ताल आपको भी दिखाएंगे कितना अच् प्राइब लगा हुआ आप देख सकती हैं मज़ा आ जाएगा जिन्हों ने मेरे चैनल को सब्सकाइब नहीं कि आया प्लीज सब्सकाइब कर ले और बैल आइकन को प्रेस कर देख और लाइक का बटन दबा देख और प्यारता कमेंट करें कि कैसा लगा यह वीडियो और ऐस तो अब हम ले चलते हैं आपको इसके अंदर जो कि थोड़ा सा अंदर जाने पर पूरे शमंदर जैसा फील आता है यहाँ पर जो कीसी रामगर ताल कहा जाता है तो आप लोग बने रहे ये वीडियो के साथ और देखते रहे और इस वीडियो में कौन सा पाट सबसे के लिए और हम लोग आते ही देख रहा है कि हम लोगों है तुड़ा सेल्फी लेलते हैं वीडियो बना लेते हैं और देखते हैं दोस्तों हमारी बोट आ गई है पीचे देखेए और हमारी बोट आ गई है तो हम इसमें बैट के अब हम Commerce जलका मज़ा लेंगे और साथी साथ इस तिरंगे को जाहिंद और आप लोग भी इस तिरंगे के रिए जाहिंद कमेंट में जरूर लिखिएगा तो फानली दोस्तो हम लोग नाव में बैठ के अब जल का मज़ा ले रहे हैं और आप लोग देख सकते हैं कितना बड़ा अच्छे तरफल में फैला हुआ है यह जल जो कि इस नाव से हम लोग इसका सफर कर रहे हैं जो कि इसका टिकट है लगबग 100 रुपिया जो सूपर फास्ट का है और हम लोग इसमें बैठ के मज़ा ले रहे हैं डर तो लग रहा है हलका हलका लेकिन साथ में हम लोगों ने पहन रखा है कोट इससे हमें कोई दिक्कत नहीं होगी अब हम चलते हैं आपको ले के आगे आप देखते रहे हैं कितना अच्छा लग रहा है तो दोस्तों हम समंदर का मज़ा लेने के लिए बैठ गए हैं नाव में दोस्तों देखिए हम लोग बैठ गए नाव में और हमारी कुछ बिल्डिंग हैं जो दिख रहे हैं नाव में से कितनी अच्छी दिखरें यह बाई साब तो बाई हम लोग चल वाला जो अस्थान है खतम हो चुका है और हम मोनाव से उतर चुके हैं और हम लोग कुछ वीडियो फोटो को क्लिक कर रहे हैं जो कि बहुत ही अच्छा लग रहा है बहुत ही अच्छा और आप लोग देख सकत लिए और फोटो कमेंट करके बताएगा कि कैसा है कि तो यह देखिए दोस्तों हम लोग बीच रामगरताल में जो की उस पे हम चड़गे फोटो टू क्लिक करा रहे हैं जिससे भीड़ तो लग रही है बाई साब हम फोटो क्लिक कर रहे हैं वीडियो बना रहे हैं तो चारो त तो देना ही है भोटो तो खिचना ही है तो आप लोग देख सकते हैं दोस्तों हमारे चारो तरफ भीड लगई है जैसे ही हमने वीडियो बनाना शुरू किया चारो तरफ भीड लगई अब मैं बोलू तो बोलू क्या भाई तो भाई अगर इस वीडियो में कोई गलती हो गई ह तो कैसा लग रहा है दोस्तों यार आप लोग सब्सक्राइब नहीं किए मेरे चैनल को लाइक नहीं किए यार ऐसे ही वीडियो लाता रहता हूं आप लोग सब्सक्राइब कर यह जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर यह लाल बिटम दिख रहा होगा आपको सब्सक्राइब क में बाहुत ही अच्छा देखने को मिलेगा तोशी के साथ मेरा ब्लॉक समाथ होता है तो प्लीस सब्सक्राइब कर दिजे और अचलते हैं जैहीं जैवा